रिमझिम barish ke mausam के लिए आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एकदम परफेक्ट aloo bhajji या फिर aloo bonda की रेसिपी। फ्रेंड्स, ये खाने में जितने टेस्टी लगते हैं, बनाने में उतने ही सिंपल और उतने ही आसान होते हैं। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर बना के ट्राई करें, ये बच्चे हों या बड़े सभी को बहुत पसंद आएगी। हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। मैं हूं उमर, आपका स्वागत है मेरी किचन में। अगर आपको मेरी recipes अच्छी लगती हैं या फिर यूज़फुल लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक ज़रूर करें। तो चलिए इस इंटरेस्टिंग सी रेसिपी को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बैटर बना लेंगे। बैटर बनाने के लिए एक बड़े बोल में मैंने यहाँ पे एक कप बेसन लिया है। ये रेगुलर बेसन है जिसे हम कड़ी पकौड़ा वगैरह बनाने के लिए यूज़ करते हैं। साथ ही इसमें डाल देंगे आधा चम्मच के जितना नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हमें अब इसका बैटर बनाना है। ध्यान रहे एक बार में आप इसमें ज़्यादा पानी ना डालें, नहीं तो बैटर गीला हो जाएगा। तो यहाँ पे एक कप बेसन का घोल बनाने के लिए मुझे यहाँ पे सवा कप के जितना पानी लगा है, मतलब एक कप प्लस ऊपर से एक चौथाई कप पानी मैंने और डाला है। और यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ कि इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की है। ये देखिए, ये एकदम गाढ़ा होना चाहिए कोटिंग कंसिस्टेंसी का। ये देखिए एकदम गाढ़े गाढ़ी कोटिंग आ रही है ना, इसी तरह का चाहिए। अगर आप परफेक्ट बोंडा बनाना चाहते हैं तो इसके लिए बैटर एकदम परफेक्ट होना चाहिए। अब हम इसे ढक के 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे रेस्ट होने के लिए। तब तक हम आलू का मसाला तैयार कर लेते हैं। उसके लिए हम दो बड़े चम्मच के जितना तेल गरम करेंगे। यहाँ पे मैंने सरसों का तेल लिया है, आप चाहें तो कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। एक बार जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच हम इसमें जीरा ऐड करेंगे, एक छोटा चम्मच राई ऐड कर देंगे, एक चौथाई चम्मच मैंने यहाँ पे हींग डाली है और थोड़े से हम इसमें कड़ी पत्ते डाल देंगे। कड़ी पत्ते को मैंने इस तरह से बारीक काट काट कर डाला है, मतलब छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके डाला है। अब इन सारी चीज़ों को लो फ्लेम पे हम कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक प्याज जिसको मैंने बारीक कट करके डाला है। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो यहाँ पे इसको स्किप भी कर सकते हैं, इसके बिना भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब प्याज को भी हम कुछ मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। इसको बहुत ज़्यादा यहाँ पे ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा ट्रांसलूसेंट हो जाए इतनी देर तक के लिए हम प्याज को फ्राई कर लेंगे।
इसके बाद हम इसमें ऐड कर
देंगे एक टेबलस्पून के जितना अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट। मैंने दो तीन कलियां लहसुन की, एक इंच अदरक का टुकड़ा और दो तीन हरी मिर्चों को इस तरह से क्रश कर लिया है और इसका पेस्ट बना लिया है। आप चाहें तो इसको मिक्सी में भी पेस्ट बना सकते हैं या फिर इसको क्रश करके भी इसका पेस्ट बना सकते हैं। आप चाहें तो हरी मिर्ची को बारीक काट के और अदरक लहसुन का पेस्ट भी मिला सकते हैं। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो लहसुन को स्किप करके सिर्फ अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। अब इसको भी हम एक मिनट के लिए इस तरह से फ्राई कर लेंगे जब तक अदरक और लहसुन का कच्चापन नहीं निकल जाता है।
इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच यहाँ पे मैं धनिया जीरा का पाउडर ऐड कर रही हूँ। अब हल्दी और धनिया पाउडर को भी हम कुछ सेकंड के लिए लो फ्लेम पे इस तरह से फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को लो रखेंगे जिससे कि ये हमारे मसाले हैं वो जलेंगे नहीं। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे खूब सारी हरी धनिया की पत्तियाँ। फ्रेंड्स, इस रेसिपी में हरे धनिया की पत्तियाँ बहुत अच्छी लगती हैं इस मसाले में, इसलिए हरे धनिया की पत्तियों का यूज़ यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा करें। हरे धनिया की पत्ती मिला के कुछ सेकंड के लिए इसको हम फ्राई कर लेंगे। इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे उबले हुए आलू। मैंने यहाँ पे छः सात उबले हुए आलू लिए हैं जिसका छिलका मैंने छील लिया है। आप चाहें तो इसको पहले से ही मैश करके डाल सकते हैं या फिर इस तरह से हाथ से क्रश करके डाल दें और इसको मिक्स करते हुए हम इसको मैश कर लेंगे। जब ऊपर से हम इसमें डाल देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, अभी तक हमने नमक कहीं नहीं डाला है तो नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे और अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आलूओं को आप इस तरह से स्पैचुला से भी मिक्स कर सकते हैं या फिर वो जो आलू मैशर होता है ना, पोटैटो मैशर या फिर पाव भाजी मैशर, उससे भी आप इसको इस तरह से मैश कर सकते हैं। फ्रेंड, जब हम इस तरह से आलूओं को मसाले में जाके मैश करते हैं ना, तब इन आलूओं का टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आता है। तो फ्लेम को अब हम मीडियम रखेंगे और आलूओं को मैश करते हुए इस तरह से भून भी लेंगे। इस तरह से क्या होगा, हमारे आलू भी मैश हो जाएँगे और ये आलू जो है ना वो अच्छे से फ्राई भी हो जाएँगे। जब आलू अच्छे से फ्राई हो जाते हैं ना तो इसका टेस्ट और ज़्यादा अच्छा आता है। तो बस इसी तरह से हम क्या करेंगे, आलूओं को इस तरह से फोड़ते रहेंगे, इसको मैश करते रहेंगे और फ्लेम को मीडियम करके हम आलूओं को फ्राई भी कर लेंगे। इस प्रोसेस को करने में आपको तीन से चार मिनट आराम से लग जाएँगे। तीन से चार मिनट यहाँ पे हो गए हैं और आप देख सकते हैं आलू अच्छे से फ्राई हो गए हैं और इसने पैन छोड़ना भी स्टार्ट कर दिया है। जब इस तरह से मसाला पैन छोड़ना स्टार्ट कर दे तो इसका मतलब ये हमारा मसाला अब बन के रेडी हो गया है। तो बस अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और गैस की फ्लेम ऑफ करने के बाद यहाँ पे मैंने एक चम्मच के जितना नींबू का रस मिलाया है। अगर आप नींबू का रस नहीं मिलाना चाहते हैं तो पहले ही इसमें अमचूर का पाउडर मिला दें, लेकिन नींबू का रस मिला मिलाने से इसका टेस्ट ना बहुत अच्छा आता है। अब सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हम इस मिक्सचर को ठंडा हो जाने देंगे जब तक ये रूम टेम्परेचर पे नहीं आ जाता है। और फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि इस मसाले का कलर कितना अच्छा आया है। लग रहा है ना एकदम जैसे परफेक्ट आलू भज्जी का जो कलर होता है ना, आलू बोंडे का। अगर आपने पहले कभी खाया होगा तो आपको पता होगा कि इसका कलर एकदम परफेक्ट आया है और टेस्ट में तो ये एकदम लाजवाब है। यहाँ पे हमारे बैटर को रेस्ट करते हुए 10 से 15 मिनट हो गए हैं। 10-15 मिनट के बाद हमें क्या करना है, इस बैटर को बहुत अच्छे से फेंट लेना है, कम से कम तीन से चार मिनट के लिए। जब इस तरह से हम भीगे हुए बैटर को फेंटते हैं ना तो ये जल्दी फिट जाता है और इसका जो टेक्सचर है ना वो बहुत जल्दी एकदम हल्का सा हो जाता है। तो इसलिए हमने इसको पहले नहीं फेंटा था। जब हमने इसको दस पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख दिया है, तो इसके बाद ही अब हम इसे फेंट लेंगे। तो यहाँ पे तीन से चार मिनट हो गए हैं मुझे इसको फेंटते हुए। जितना हम फेंटेंगे ना, उतने ही हमारी जो भज्जी है वो परफेक्ट बनेगी। तो यहाँ पे तीन से चार मिनट के लिए मैंने इसको फेंट लिया है। हम इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई चम्मच हींग और एक टीस्पून के जितना मैं यहाँ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट ऐड कर रही हूँ, जो हमने मसाले में डाला था ना, वही पेस्ट है ये। इससे क्या होगा, हमारे बैटर में एक बहुत अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। अब एक बार सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और ये हमारा बैटर जो है वो बनके तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। अगर आपको लगता है कि बेसन थोड़ा गीला हो गया है ना तो आप इसमें थोड़ा सा बेसन और ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे ये जो आलू हमने फ्राई करके रखे थे, इसके भी ठंडे हो गए हैं तो इसकी इस तरह से छोटी छोटी बॉल्स बना लेंगे। आप चाहें तो आलू भज्जी अपने हिसाब से थोड़ी सी छोटी या फिर थोड़ी बड़ी बड़ी बना सकते हैं। मैं यहाँ पे मीडियम साइज़ के बना रही हूँ, मीडियम साइज़ के ही सही लगते हैं। ये देखिए, इस तरह से गोल गोल हाथों पे घुमाते हुए हम इसका इस तरह से राउंड शेप बना लेंगे। आप चाहें तो इसको टिक्की की तरह भी बना सकते हैं, लेकिन जो आलू भज्जी होती है ना ऑथेंटिकली वो इसी तरह से गोल बनती है। और यहाँ पे ये सारी बॉल्स मैंने बना ली हैं। अब हम एक बॉल लेंगे इस तरह से और ये जो बैटर हमने रेडी करके रखा है इसको इसमें डिप करेंगे और अच्छे से इसको बैटर में इस तरह से कोट कर देंगे। ये देखिए, अब एक फोक की हेल्प से हम इसको इस तरह से उठाएँगे जिससे कि एक्स्ट्रा बैटर नीचे रह जाएगा और इस तरह से हम इसको तेल में छोड़ देंगे। ये देखिए बैटर हमारा परफेक्ट है, इसको एकदम अच्छे से कोट कर रहा है। अब यहाँ पे मैंने तेल पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। इसको तलने के लिए तेल अच्छा गर्म होना चाहिए। तो एक ड्रॉप इस तरह से बैटर डाल के देखेंगे कि हमारा तेल अच्छे से गर्म हो गया है। यहाँ पे तेल थोड़ा सा ज़्यादा गर्म था तो मैंने यहाँ पे फ्लेम को लो कर दिया है जिससे कि तेल हल्का सा ठंडा हो जाए। लेकिन तेल ना अच्छा ही गर्म होना चाहिए। अब ये जो बॉन्डे हमने कोट किए हैं बेसन में, आलू इस तरह से इसमें डाल देंगे। एक एक जिस तरह से मैंने आपको बताया था, इस तरह से एक एक बॉन्डे को कोट करेंगे बेसन में और फोक की हेल्प से इस तरह से उठाएँगे और इस तरह से हम इसको तेल में छोड़ देंगे। ये देखिए, बहुत ही ईजी प्रोसेस है, बस आपको ध्यान रखना है कि बैटर आपका पतला नहीं होना चाहिए। ये बॉन्डों को एकदम अच्छे से कोट कर लेना चाहिए, नहीं तो आपके आलू अंदर से दिखाई देंगे फ्राई होने के बाद। और यहाँ पे ये देखिए, मैंने इस तरह से पूरा एक बैच डाल दिया है। जितनी कढ़ाई में जगह हो आप उतने डाल दें। तो यहाँ पे जैसे ही हम डालेंगे इसको कुछ सेकंड के लिए हम टच नहीं करेंगे। जैसे ये तेल में हल्के से फर्म हो जाएँगे नीचे से, तब हम इनको इस तरह से टच कर लेंगे। और बस हमें इसको बहुत ज़्यादा फ्राई या फिर बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। बस इसको एक बैच को फ्राई होने में सिर्फ दो से तीन मिनट लगते हैं। दो से तीन मिनट में एक बैच ही फ्राई हो जाता है। इस तरह से उलट पलट कर देंगे और जब बेसन अच्छे से तेल में फर्म हो जाएगा तब हम इसको निकाल लेंगे। हमें इसे बहुत ज़्यादा ब्राउन या फिर बहुत ज़्यादा रेड नहीं करना है। बस यहाँ पे ये बॉन्डे बन के तैयार हो गए। आप देख सकते हैं इसका कलर कितना सा चेंज हुआ है। बस जैसे ही हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा तब हम इसको निकाल लेंगे। और आप चाहें तो इसको किसी टिश्यू पेपर पर या अब्जॉर्बेंट पेपर पे निकाल सकते हैं। और ये जो बूंदी बन जाती है ना, इसको भी निकाल लेंगे, नहीं तो ये तेल में जाके जल जाती है। आप चाहें तो इसे रायते में भी यूज़ कर सकते हैं।
अब सेम प्रोसेस से हम नेक्स्ट बैच को भी फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से जैसे मैंने आपको बताया है कि आलू बोंडे को पहले हम बेसन में इस तरह से डिप करेंगे और इस तरह से फोक की हेल्प से, लेकिन अगर आप परफेक्ट हैं, आपको आदत है इस तरह से डालने की, तो आप हाथ से भी इसको इसी तरह से डाल सकते हैं। एक बैच को फ्राई करने में सिर्फ दो से तीन मिनट लगते हैं और ये फटाफट बनके तैयार हो जाते हैं। तो यहाँ पे देखते ही देखते हमारा ये सेकंड बैच भी बनके तैयार हो गया है। तो हम यहाँ पे इसको निकाल लेंगे। अब अब यहाँ पे मैंने चार से पाँच हरी मिर्च ली है, जिसको बीच से चीरा लगा दिया है, उसको हम भी इस तरह से तेल में फ्राई कर लेंगे। कोई सी भी भज्जी हो, आलू भज्जी हो, प्याज की भज्जी हो, इस तरह से भज्जी के साथ ये फ्राई करी हुई मिर्चें बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। तो बस कुछ सेकंड के लिए हम गर्म तेल में इस तरह से मिर्ची को फ्राई कर लेंगे और जब इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा तो हम इसको निकाल लेंगे। इसको निकालने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा इस तरह से नमक छिड़क देंगे, इससे इसका टेस्ट और ज़्यादा अच्छा आता है। आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ा सा नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये लीजिए, ये हमारे गर्मा गर्म आलू भज्जी या फिर आलू बोंडा बन के तैयार हो गए हैं। तो फ्रेंड्स आप भी एक बार इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएँ। अगर आज की ये आलू बोंडा की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इसी तरह की और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और ये देखिए, ये एक बोंडा मैं आपको अंदर से तोड़ के दिखाती हूँ, ये कितना सुपर सॉफ्ट और एकदम तो फ्रेंड्स मैं तो इस barish ke mausam में इस garmagaram aloo bonda को एंजॉय कर रही हूँ।
टेस्टी है।
आप भी इसे बनाएं और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ एंजॉय करें। Thank you.